यद एकस्मिन् स्थले ये खलु परमात्मनः गुणाः प्रतिपादिताः तत्र स्थले न प्रतिबंध। जो एक स्थान में परमात्मा के गुणों का प्रतिपादन किया है, तत्र स्थले उस स्थान में न प्रतिबंध, कोई प्रतिबंध तो नहीं है कि आप दूसरे गुण ला ही नहीं सकते। न ही केवलम एतावंत एव, ये भी नहीं कहा कि भाई बस इतने ही गुण यहाँ पर रखे जा सकते हैं या इतने ही गुण ईश्वर के हो सकते हैं, ऐसा कोई प्रतिबंध तो नहीं है। प्रतिबंधेन परमात्मना गुणा संति किंतु अन्य अपि अनुसंधेया, बल्कि नियम यह है कि दूसरे गुण भी आप ला सकते हैं, उस फल से संबंधित कुछ और चाहिए तो वो भी ले सकते हैं आप, तो कोई दोष नहीं है उपसंहार और व्यतिहार में। अथ च प्रदानवद एव तदुक्तम, एक और तरह से कह रहे हैं कि प्रदानवत एव तद उक्तम, ये जो उपसंहार व्यतिहार कहा है ये कैसे है? प्रदानवत। प्रदान मतलब जैसे आहुति आदि को हम प्रदान करते हैं किसी देवता के लिए, तो उसकी तरह से ही तद उक्तम, तदुक्तम माने उपसंहार व्यतिहार को भी कहा गया है। तत्प्रदानवत एव उक्तम, तत् इत्थम भिन्न भिन्नानां परमात्म गुणानाम उपसंहार व्यतिहार कृत्यम प्रदानवत। ये भिन्न भिन्न परमात्मा के गुणों का, परमात्मा के नामों का जो उपसंहार और व्यतिहार कृत्य बताया है, ये कृत्य कैसा है? प्रदानवत। प्रदानवत का मतलब क्या है? हविष प्रदानवत उक्तम विज्ञेयम, हवि प्रदान करने के समान है ये। कैसे? यथा एकस्मै ही देवाय भिन्न भिन्न गुण योगात् किल हविष प्रदानम क्रियते। जैसे किसी एक ही देवता के लिए उसके भिन्न भिन्न गुणों की, गुणों का नाम लेकर के और हवि प्रदान की जाती है। तद यथा जैसे इंद्राय राज्ये स्वाहा, अब ये इंद्राय स्वाहा ऐसे भी कह सकते थे ना, क्योंकि इंद्र तो एक ही है, लेकिन इंद्र के लिए विशेषण क्या लगाया? राजा। इंद्राय राज्ये स्वाहा, फिर दूसरी आहुति दी इंद्राय अधिराजाय स्वाहा, राजा से भी ऊपर अधिराज, तो अधिराज इंद्र के लिए ये आहुति है। और फिर कहा इंद्राय स्वराजे स्वाहा, जो स्वराज इंद्र है, स्वराज मतलब जो अपनी दीप्ति से खुद ही दीप्त है, राजरी दीप्त। तो ये तीन है तो एक ही व्यक्ति यहाँ, इंद्र ही, एक एव इंद्र, वो कैसा है? राजा, अधिराज, स्वराट, विशेषणई स्मर्यते। तो अलग-अलग विशेषणों से उसका स्मरण करके और तब वो आहुति दी जाती है, और ये अच्छा भी लगता है उस उस व्यक्ति को। जैसे रामायण में हम देखते हैं ना कि इनके नाम के आगे, श्री राम के नाम के आगे धर्मज्ञ, या अन्य अन्य जो विशेषण दिए जाते हैं, तो ये परंपरा ही है हमारी। एक एक व्यक्ति जैसे मंच पे किसी का संबोधन हम कर रहे हैं तो उसके कई विशेषण लगाते हैं, तो इसका मतलब है कि उस व्यक्ति के उन उन गुणों की तरफ ध्यान दिया जा रहा है, ऐसा भाव बन रहा है उसके प्रति, और उसका वैसा फल भी मिलता है। द्रौपदी ने चीरहरण के बाद कृष्ण से पूछा कि आपने इतनी देर क्यों लगाई आने में, तो थोड़ा जल्दी भी तो आ सकते थे ना। तो उन्होंने कहा कि मैं क्या करता, तुमने जो संबोधन किया वो द्वारिकाधीश किया मेरे लिए, तो मुझे द्वारिका से चल के आना पड़ा फिर, तो इतना टाइम तो लगेगा ना द्वारिका से आने में। यदि आप मेरे को संबोधन कर देती हे सर्वव्यापक, तो मैं वहीं रहता, फिर सर्वव्यापक हूं तो वहां भी व्यापक था, तो मैं वहीं के वहीं प्रकट हो जाता। तो संबोधनों से भी वैसे वैसे गुण की या वैसे वैसे भाव की, हार्मोन्स की उत्पत्ति होती है। ये हम अपने जीवन में देख सकते हैं। कोई यदि हमारे को सम्मानजनक संबोधन देते हैं तो अलग रिएक्शन होता है हमारे मन में, बुद्धि में, विचार में, शरीर में। और कोई नेगेटिव संबोधन देता है तो अलग रिएक्शन होता है। तो ऐसे ही परमात्मा तो एक ही है, लेकिन उसके भिन्न भिन्न गुणों का जब हम उच्चारण करते हैं तो हमें भिन्न भिन्न फल मिलते हैं। एक एव इंद्रो राजा अधिराज स्वराट विशेषण स्मर्यते, तद्वत एव अत्र अपि स्वस्वस्थले भिन्न भिन्न गुणैः परमात्मा चिन्त्यते। तो ऐसे ही कहने यहाँ पर भी स्वस्वस्थले अपने अपने स्थान पे तो जो भिन्न भिन्न गुण हैं उनके द्वारा ही परमात्मा का चिंतन किया जाता है, और आवश्यकता है तो वहां पर उपसंहार और व्यतिहार भी किया जा सकता है। और व्यक्ति अलग-अलग स्थिति में अलग संबोधन करता है। मानो किसी को धन में लॉस हो गया तो वो परमात्मा के कौन से रूप को याद करेगा? ऐश्वर्यवान को ही, भी आप मुझे भी ऐश्वर्य दो। और किसी व्यक्ति के शरीर में बिल्कुल बल नहीं रहा तो तब वो भगवान के कौन से रूप को याद करेगा? शक्ति संपन्न को याद करेगा, वे शक्ति दो मुझे। तो हम अलग-अलग फल के लिए भी अलग-अलग उच्चारण करते हैं। अन्यच्च और उसका हेतु दे रहे हैं व्यतिहार उपसंहार को सिद्ध करने के लिए। लिंग भूयस्त्वात् तद ही बलीयः तद अपि।
लिंग भूयस्त्वात्, चार चीजें हैं, चार नहीं बल्कि छह हैं, ये अगले पृष्ठ में आएंगे। श्रुति, लिंग, वाक्य, प्रकरण, स्थान और समाख्या। मीमांसा का सूत्र है ना ये। तो इनमें लिंग भूयस्त्वात्, ये प्रकरण से लिंग बड़ा होता है ना, माने आगे आगे वाला दुर्बल होता है, पीछे पीछे वाला बलवान होता है। तो लिंग तो दूसरे स्थान पे आ गया, श्रुति लिंग। तो ये प्रकरण आया चौथे नंबर पे। तो जो इन्होंने कहा था ना कि भाई उस प्रकरण से उसको क्यों उठा, उठा रहे हो, अलग प्रकरण का अलग फल है और यदि आप उसको उठा के इधर ले आओगे तो फल में अंतर आ जाएगा, घालमेल मत करो आप, ऐसे कहा था। तो कहने नहीं, प्रकरण से भी बड़ा तो लिंग है। लिंग मतलब लक्षण। लिंग भूयस्त्वात्, लक्षण उसका विराट वाला होने से, भिन्न लक्षण की अधिकता से, तद ही बलीय, वह ब्रह्म ही बलवान बनता है। माने उसके अलग अलग विशेषण लगाएंगे। एक तो हम किसी व्यक्ति के बारे में कहें कि समादरणीय अमुक व्यक्ति, और एक हम कहें उसके तीन और विशेषण लगाएं, ऋषि चेतना से जीने वाले, अत्यंत मेधावी, अत्यंत शालीन, तो उस व्यक्ति को बढ़ाना हो गया ना, ये उसकी वैल्यू बढ़ती है ना उससे। तो यही कह रहे हैं लिंग भूयस्त्वात्, अनेक लक्षणों की अधिकता होने से, भूयस्त्वात् लिंग, उसके लक्षणों का आधिक्य होने से, तद ही बलीय, उस ब्रह्म को ही बलीय, ज्येष्ठ या बलवान है ऐसा कहा जा रहा है। तद अपि, तो वो भी तो कारण है, वो भी तो जानना चाहिए। उपसंहार व्यतिहार करके हम क्या कर रहे हैं, ब्रह्म को ही बढ़ा रहे हैं। लिंग भूयस्त्वात् ब्रह्मणो लिंगानाम भिन्न भिन्न लक्षणानाम भूयस्त्वात्, उस ब्रह्म के जो लक्षण हैं, तो लिंगानाम को खोला, भिन्न भिन्न लक्षणानाम, अलग अलग उसके लक्षण हैं, और हम यदि उसका उपसंहार कर रहे हैं तो उससे भूयस्त्वात्, परमात्मा के ही बलवान होने से, भूयस्त्वात् माने बाहुल्यात, बहुलता से जब उसके विशेषणों का उच्चारण करते हैं, तद ही बलीयः, तद ब्रह्म ही बलियो ज्यायो ज्येष्ठम महत वस्तु सिद्धम भवति। तो कह रहे हैं ज्यादा विशेषण लगाने से वो ब्रह्म क्या हो जाता है, बलीय, और ज्यादा बलवान होता है। दो विशेषण लगाए डबल बलवान, तीन विशेषण लगाए ट्रिपल बलवान, तो बढ़ता ही जाएगा ना। बलीय कोई कहा ज्यायः, ज्याय कोई कहा ज्येष्ठम, ज्येष्ठम कोई कहा महत, तो वो ईश्वर ही महद वस्तु सिद्धम भवति, महत वस्तु सिद्ध होती है। फिर तत् अपि तदपि उक्तम भवति, तो ये भी तो कहना चाहिए ना कि वो इतना महान है, तो इतना महान है उस कब सिद्ध होगा, जब हम उतने ही उसके विशेषण लगाएंगे।
तथा कृत्वा च आदराद अलोपो भवति। और ऐसा करने से, बहुत सारे विशेषण लगाने से क्या होगा? वही बात जो यहाँ कही थी चालीस इकतालीस में, आदरात श्रद्धा बढ़ेगी कि अच्छा ईश्वर सर्वशक्तिमान भी है, अच्छा ईश्वर दयालु भी है, अच्छा तो वो कृपालु भी है। ऐसे जैसे विशेषण बढ़ते गए तो हमारे मन में उसके प्रति श्रद्धा भी बढ़ती जाती, आदर भी बढ़ता जाता है। और जैसे जैसे उसके अनेक गुण हमारे को सुनने को मिलेंगे तो उसकी स्मृति का अलोप, लोप नहीं होगा। किसी व्यक्ति के बारे में उसके गुण सुनते ही जाओ, सुनते ही जाओ कि वो तो धर्मात्मा ही नहीं, वो दानशील भी है, वो दानशील ही नहीं, वो बहुत बलवान भी है। बोले अच्छा, तो फिर उसके बारे में हमारा स्नेह और आदर बढ़ता चला जाता है और फिर वो हमारे चित्त से उसका लोप नहीं होता है। तो आदराद अलोपो भवति तथा च उक्तम पूर्वम, तो ऐसा हमने चालीस सूत्र में कह दिया था पहले ही कि ज्यादा उसके लक्षण बताने से परमात्मा महान भी होता है और हमारी श्रद्धा भी बढ़ती है। इदानीम उपसंहार व्यतिहार विषयस्य अन्यथा करणे अन्यः पूर्व पक्षः उत्थाप्यते। अब ये वाला पक्ष तो इनका कट गया जो इन्होंने पीछे लिया था ना कि भाई एक ही स्थान पे पढ़ दो सबको, तो वो तो इन्होंने निरस्त कर दिया। अब दूसरे ढंग से ये पूर्व पक्षी इसको उठा रहा है दोष को। इदानीम उपसंहार व्यतिहार विषयस्य, उपसंहार और व्यतिहार का जो विषय है उसको अन्यथा करने, अन्यथा करने माने अन्य रूप से, अन्य पूर्व पक्ष उत्थाप्यते, जो पहले उठाया था उससे अन्य व्यक्ति इस पूर्व पक्ष को उठा रहा है। क्या कह रहा है ये? पूर्व विकल्प प्रकरणात् स्यात् क्रियामानसवत्। ये कह रहे हैं कि भाई देखो, आप वहां से उठा के ला रहे हो, उपसंहार कर रहे हो, तो कुछ गुण तो पहले से ही उस प्रकरण में पढ़े हुए थे, कुछ आप ला रहे हो, तो जो पहले पढ़े हुए थे ना वो ही पूर्व विकल्प, मुख्यतः तो उन्हीं की होती है। पूर्व विकल्प को इन्होंने दिया है प्राथमिक भाव। प्राथमिकता किसको दी जाएगी? जो पहले ही वहां थे, तो बाद में जो ला रहे हो वो तो गौण हो गए। भाई यहाँ आश्रम में इस कक्षा में जैसे आप लोग आते हैं तो आप तो पहले से इस कक्षा में पढ़ रहे हैं, और मानो कुछ अतिथि आ जाए तो फिर उनको प्राथमिकता दी जाएगी कि गौणता? हम्म?
संदर्भ।
बताओ। आप पहले ही पढ़ रहे हैं और कोई अतिथि आके जी हमें भी वेदांत पढ़ना है, तो उनको प्राथमिकता दी जाएगी कि गौण?
समानता ही होगा सबके
रामायण में रामायण।
नहीं अगर हम इस दृष्टि से ज्ञान की दृष्टि से देखते हैं तो ज्ञान तो पहले लोगों का ज़्यादा होगा।
हाँ, प्राथमिकता उनके जो पहले से यहाँ रहते हैं, वो आ गए तो भी ठीक है, पीछे बैठ जाओ, आप भी सुन लो, तो ऐसे नहीं करेंगे ना।
वो प्राथमिक में रहे। हाँ। हाँ।
तो प्राथमिकता तो हमेशा उन्हीं की ही रहती है जो मुख्य होते हैं। अब जो पहले से ही महाराज जी के शिष्य हैं और कुछ नए भी आ गए हैं, तो प्राथमिकता किसकी है?
पहले
पहले वालों की है, वरिष्ठों की है, सीधी सी बात है ना। तो वो दूसरे जो आते हैं वो उनकी अपेक्षा गौण होते हैं, ठीक है, वो भी शिष्य हैं, लेकिन क्योंकि जो एक 10-20 साल से रह रहा है उसकी अपेक्षा से उसको गौण माना जाएगा। तो ये यही कह रहे हैं कि भाई जो पहले जो गुण पढ़े हैं वो तो क्या होंगे वहां पर, मुख्य होंगे, उनकी प्राथमिकता होगी। हर व्यक्ति की अपने एक स्थान पे प्राथमिकता होती है और दूसरे स्थान पे जाएगा तो गौण हो जाता है। ये तो सीधी सी बात है, लोक में भी देख सकते हैं आप। तो कह रहे हैं पूर्व विकल्प प्रकरणात्, प्रकरण में जो थे ना वो तो पूर्व विकल्प है, मुख्य भाव वाले हैं। और ये कैसे हो जाएंगे? ये पूर्व विकल्प प्रकरणात् स्यात् क्रिया मानसवत, क्रिया मानस के समान, माने मानसिक क्रियाओं के समान ये तो गौण हो जाएंगे जिसको आप उपसंहार और व्यतिहार कर रहे हो। तो यहाँ पर एक आचार्य से मैंने एक संस्कृत की उक्ति सुनी थी, स्थान भ्रष्टा न शोभन्ते शोभन्ते दंता केशा नखा नराहा। ये चार लोग स्थान भ्रष्टा न शोभन्ते, अपने स्थान से भ्रष्ट हो जाएं तो शोभा नहीं पाते। दंता मुंह में है तो अच्छे लगते हैं, और टूट के कोई हाथ में लेके घूमे तो बोले फेंक इसको, अच्छा नहीं लगता ना, शोभा नहीं देगा वो।
काम के भी नहीं रहते।
हाँ, लेकिन देखने में भी अच्छा नहीं लगता है, शोभा नहीं पाता है। दंता केशाह, सिर पे है तो ठीक है, अच्छे लगते हैं, और अपने स्थान से उखड़ के मुंह में आ गए बाल, या आंख में आ गए, या काट के ऐसे आपके सामने यहाँ रख रख दिए, कैसे लगेंगे? शोभा पाएंगे क्या? तो नहीं पाएंगे। नखा ठीक है, उंगली पे है नाखून तो ठीक है, अपने स्थान पे है तो ठीक है, और यहां से उखाड़ करके यहां डाल दें, फेंक दें काट काट के, तो कैसे लगेगा? शोभा पाएंगे? तो स्थान भ्रष्टा न शोभन्ते दंता केशा नखा नराहा, मुख्य बात है नरों की यहाँ पर। <laughs> मनुष्य भी अपने स्थान पे शोभा पाता है, इसलिए लोक में कहा जाता है भाई बेटी की शादी हो गई ना तो अब वो अपने ससुराल में भूखी भी रहेगी तो भी इज्जत है, और पिता के घर में आकर के वो घी में गाड़ दी जाएगी तो भी वो शोभा नहीं रहती है। उसी घर की बेटी है वो, लेकिन अब उसका स्थान ससुराल में हो गया, तो दूसरों को अच्छी नहीं लगती है, शोभा नहीं लगती है। अपने स्थान पे रहे तो शोभा होती है। संन्यासी ब्रह्मचारी गांव में जाके रहने लगे, गांव में सारे लोग रह रहे, वो भी उसी गांव से ही आया था, उसी का ही घर है, लेकिन अब आप अपने घर में जाके रहने लगो ये लाल सफेद कपड़े पहन के, तो शोभा लगेगी क्या? नहीं लगेगी। लेकिन आश्रम में आपकी बहुत शोभा है, क्योंकि अब ये आपका स्थान आश्रम है, तो कोई भी आएगा तो भी क्या संन्यासी हैं, क्या ब्रह्मचारी हैं, कितना सुंदर वायुमंडल है। तो हर मनुष्य का अपना अपना एक स्थान है और वो वहां पर ही शोभा पाता है। स्थान भ्रष्ट होने पर शोभा नहीं पाता है। कहीं सभा आदि में देख लो, जिस व्यक्ति का स्थान सबसे पीछे है और वो आगे आके बैठ जाए, तो खटकता है ना सभी, कहाँ ही आके आगे बैठ गया है। और कोई आगे बैठने वाला था और आके बैठ गया पीछे, तो चित्त में ये रहे भाई उसको उठाओ वहां से, वो स्थान नहीं है उनका, ये स्थान है। तो स्थान भ्रष्ट होकर के व्यक्ति शोभा नहीं पाता है। तो यहाँ क्या कह रहे हैं, ये जो परमात्मा के गुण हैं जिस स्थान पे थे वहीं शोभा पाते हैं, पूर्व पक्षी कह रहा है। आपने यहाँ उनका उपसंहार कर दिया या व्यतिहार कर दिया तो वो तो बेचारे गौण हो जाएंगे, तो क्यों परमात्मा के गुणों की बेइज्जती क्यों करवा रहे हो यहाँ ला करके उपस-, <laughs> उपसंहार व्यतिहार करके उनकी वैल्यू कम क्यों करवा रहे हो, ऐसा इनका कहना है। तो चलिए, प्रकरणात् पूर्व विकल्पः स्यात्, प्रकरण बलात् सत्य काम आदि नाम परमात्म गुणानाम पूर्व विकल्पः स्यात्। जिस प्रकरण में ये पढ़े हैं सत्य काम आदि परमात्मा के विशेषण, परमात्म गुणानाम परमात्मा के गुणों का पूर्व विकल्पः स्यात्। पूर्व विकल्प मतलब प्राथमिक भाव होना चाहिए वहां पर। ये ही खलु गुणा यस्मिन प्रकरणे पठिताः, जो गुण जिस प्रकरण में पढ़े गए हैं तेषां पूर्व विकल्पः, उन गुणों का वहां पर पूर्व विकल्प है। पूर्व विकल्प को खोला प्राथमिक भावः, प्राथमिक भाव को ही कहा मुख्य भावः। जिस प्रकरण में जो गुण पढ़े हैं वहां उनका मुख्य भाव है, वहां उनका मुख्य स्थान है, प्राथमिक स्थान है, मुख्य भाव स्यात्। अन्येषाम अन्यत्र पठितानां गौण भाव प्रसज्जेत। लेकिन जो अपने प्रकरण से उठ करके अन्येषाम किसी दूसरे के स्थान में जाएंगे, अन्यत्र पठितानाम अन्यत्र पढ़े जाएंगे तो गौण भाव प्रसज्जेत, गौण भाव हो जाएगा। आप अपने पतंजलि योगपीठ में रहते हैं तो आपका यहाँ पर प्राथमिक भाव है, और आप किसी अन्य संस्थान में जब जाते हैं तो वहां आपका गौण भाव होता है। होता है कि नहीं होता है? होता ही है। तो कैसे? क्रिया मानसवत। तो अब इस शब्द के ना इन्होंने दो तरह से अर्थ किया है। एक तो समस्त पद है ये क्रिया मानसवत, और दूसरा व्यस्त, समस्त व्यस्त शैल्या। एक समस्त पद की शैली से अर्थ किया है और दूसरा विग्रह की शैली से अर्थ किया है। समस्त व्यस्त शैल्या अस्य वचनस्य अर्थ द्वैविध्यम। तो दो प्रकार का अर्थ हो जाएगा। जैसे राजपुरुष में दो समास हो सकते हैं ना, राज्य पुरुष और राजा सैव पुरुष, तो दोनों का अर्थ अलग हो जाएगा, राजा और वही पुरुष, और दूसरा हो जाएगा राजा का पुरुष, षष्ठी तत्पुरुष हो जाएगा वहां पर। तो ऐसे ही यहाँ पर भी समस्त पद करेंगे तो मानसी क्रिया इति क्रिया मानसम। मानसी क्रिया माने मान, मन में होने वाली क्रिया, तो उसमें बन जाएगा शब्द क्रिया मानसम। और जब हम इसका अर्थ राजपुरुष की तरह षष्ठी तत्पुरुष करेंगे तो मानसस्य मनस्थलस्य क्रिया, तो वो बन जाएगा क्रिया मानसम। तो यहाँ कह रहे हैं कि ये क्रिया बाद में आना चाहिए था, क्योंकि षष्ठी तत्पुरुष उत्तर पद प्रधान होता है, तो यहाँ क्रिया की प्रधानता है तो मानसम क्रिया ऐसे होना चाहिए था ना। तो सूत्र में ऐसे तो पढ़ा नहीं, क्रिया मानसवत पढ़ दिया। तो कह रहे हैं यहाँ पर राजदंतादिशु परम, राजदंत आदि जो शब्द हैं तो उनमें परनिपात भी हो जाता है, तो इसलिए कह रहे हैं परनिपात क्रिया मानसेन तुल्यम क्रिया मानसवत। तो मानस का पूर्व निपात होना चाहिए था, क्रिया का बाद में होना चाहिए था, लेकिन ये राजदंतादिशु परम के समान इसका परनिपात हो गया मानस का। यथा मानस क्रिया न सकृत सर्वं ज्ञानम अनुभावयति क्रमशः एव पूर्वापर्येण पूर्वापर्येण इति तु समासे। तो यहाँ पर सूत्र में कहा ना क्रिया मानसवत, तो मन की जो क्रियाएं हैं उनमें बहुत सारी क्रियाएं हैं, बहुत सारे ज्ञान हैं हमारे पर, उनमें से मुख्य कोई एक ही होती है एक समय में, अलग समय में कोई दूसरी हो जाएगी, पर एक समय में कोई एक ही मुख्य क्रिया होती है, कोई एक ही मुख्य भाव होता है। जैसे आपके चित्त में बहुत सारे आपके प्रियजन हैं और मैं अभी आपको कहूँ कि भाई उन सब में से आपको सबसे प्रिय कौन है, तो बोलो, आप बोलो, प्रशांत देव जी बोलो, झट से बोलो।
मेरा गुरु ही प्रिय है।
हाँ जी,
माता
हाँ जी,
जी माँ के विषय में
बोला ना जी, सबसे प्रिय
माता पिता।
नहीं, माता और पिता में भी सब में सबसे प्रिय कौन?
माता जी।
हाँ जी,
माता जी और आस्था यहाँ गुरु जी हैं।
ना ना, दो नहीं करना ना, बहुत सारे प्रियजन हैं उनमें से सबसे प्रिय। हाँ
माता जी।
मतलब चलो एक तो है नहीं, मैंने कहा ये तो भेड़ चाल हो गई। <laughs> वो भेड़ चली तो एक एक खड्डे में गिरी तो दूसरी ने देखा ही नहीं, वो भी खड्डे में सारे माता जी के पीछे लग गए। तो ये जो झट से उत्तर आता है ना हमारा, ये मतलब बहुत कुछ ठीक होता है वो। अब जैसे मैं अब विचार पूर्वक आपसे पूछूँ कि भाई आप मेरे को विचार करके बताओ कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है, तो क्या बताओगे? बताओ, विचार पूर्वक बताओ, जीवन का लक्ष्य क्या है?
अपने सारे अज्ञान का नाश करना, ज्ञानपूर्वक जीना।
हाँ जी महात्मा जी,
चित्तवृत्ति निरोध।
हाँ जी,
जागरूक जीवन जीना।
जीवन का लक्ष्य, संन्यासी बने हो ना, तो अंतिम लक्ष्य क्या है आपका?
उसका समाज कल्याण का कार्य करते हैं गुरु बच्चे रह के सही लक्ष्य तो ऐसा विशेष होना।
लक्ष्य बनाया नहीं आपने, चलो लक्ष्य तो होना चाहिए, बनाओ भाई। हाँ जी, लक्ष्य क्या है, अंतिम लक्ष्य? हम्म, ये उत्तर भी आपके मतलब अब सोच पूर्वक कह रहे हो तो आप इसमें मतलब कह सकते हैं अंतिम लक्ष्य सबका, जैसे इन्होंने कहा दुखों से अत्यंत निवृत्ति या मोक्ष एक ही बात है, और हर व्यक्ति का यही होता है। सामाजिक सेवा या सामाजिक उन्नति भी क्यों करना चाहते हो आप? यदि मैं पूछूँ तो आप कहोगे ना कि जी अच्छा लगता है वो करके, तो लक्ष्य क्या हुआ? अच्छा लगना, ये लक्ष्य है। मतलब सुख को प्राप्त करना वो हमारा लक्ष्य है। और सुख भी कौन से वाला चाहिए? जो कभी बदले नहीं, नष्ट ना हो, ऐसा सुख सबको चाहिए, वो तो मोक्ष का ही है। अब हमारा लक्ष्य है मोक्ष का, और मोक्ष का जिसका लक्ष्य है उसको प्रायोरिटी पे किसको रखना चाहिए? ईश्वर को। तो सबसे प्रिय कौन होना चाहिए? ईश्वर होना चाहिए। ये तो मैंने एक ही पूछा क्योंकि समय का अभाव है। यदि मैं यहाँ तीन सर्कल लगाती कि भाई पहले वाले सर्कल में एक नाम भरो तो एक में आ गई माता जी, फिर मैं कहती दूसरे वाले में और भरो तो वहां शायद आ जाते पिताजी या गुरुजी, फिर मैं कहती भाई एक तीसरा सर्कल और बनाओ उसमें नाम भरो तो उसमें शायद कोई मित्र आ जाता। तो इससे पता लगता है कि भाई हमारे चित्त में अभी सबसे अधिक प्रिय कौन है।
झट से पूछने पे। तो झट से पूछने पे परमात्मा नहीं आता है, नहीं आता है इसका मतलब अभी हमने उसको प्रायोरिटी पे नहीं रखा है, नहीं रखा है इसलिए मोक्ष से संबंधित अनुभव भी नहीं होंगे। सीधी बात है, जिससे ज्यादा स्नेह है वो चित्त में ज्यादा रहेगा। जब रोगी जाते हैं ना डॉक्टर के पास तो फिर पूछते हैं कि भाई क्या बीमारी है, तो झट से वो जिसका पहले नाम लेगा ना उसके बाद वो तीन चार पांच बताएगा, जिस सिर भी दर्द है, कमर में भी दर्द है, पर पहले जो बता दिया उसने तो डॉक्टर समझ जाएगा कि इसको मूल बीमारी ये है, तो वो मुख्य रूप से इलाज उसका करेगा। आपके परिवार से दस लोग मिलने आ रहे हैं, आप सबको जानते हैं, लेकिन जब वो सामने आएंगे तो सबसे पहले आपकी दृष्टि कहाँ जाती है? माता पे जाती है, पिता पे, भाई पे, भाभी पे, बच्चे पे, किस पे जाती है? उसी पे जाएगी जिस जो आपके चित्त में प्रायोरिटी पे है। पक्की बात है ये। तो उससे अपने चित्त की हम पहचान कर सकते हैं। नहीं तो व्यक्ति कई बार कंफ्यूज हो जाता है अपने चित्त में, जी मैं तो सबको ही प्रेम करता हूँ, गुरु जी भी प्रिय हैं जी, पिताजी भी प्रिय हैं, माँ भी प्रिय है और आप भी प्रिय हैं, तो बोलना तो पड़ेगा ना, <laughs> आचार्य भी प्रिय है। <laughs> लेकिन प्रथम दृष्टया जो आया अचानक से, वो वास्तव में हमारी प्रायोरिटी पे है। तो उसको ये कह रहे हैं क्रिया मानसवत। तो मानस में हमारे बहुत सारी क्रियाएं हैं, लेकिन सबका ज्ञान एक साथ मन नहीं करवा सकता है। यथा मानस क्रिया न सकृत सर्वम ज्ञानम अनुभावयति। जो हमारी मन की क्रिया है वो सर्वम ज्ञानम न भावयति। सकृत एक ही बार में सारे भावों को नहीं जना सकती है ना मन की क्रिया, तो क्रमशः जनाती है, क्रमशः एव सब ज्ञानों को पौर्वापर्येण तु समासे। समस्त पद जब हम करेंगे इसका क्रिया मानसवत, तो अर्थ क्या हो जाएगा? मानसिक क्रिया के समान। तो जैसे मानसिक क्रिया एक बार में सब अर्थ हमें नहीं जना सकती है, अनुभव नहीं करा सकती है, ऐसे ही ये जो आप उपसंहार और व्यतिहार कर लिए, इसमें भी मुख्य भाव तो किसका रहेगा? जो पहले से ही उस प्रकरण में पढ़े हुए थे ईश्वर के गुण, तो मुख्य भाव तो उनका रहेगा। आप ला रहे हो ये तो गुण रहेंगे, बाद में लाए हो ना क्रमशः, तो ये दोष दिया पूर्व पक्षी ने। अतः व्यासे, व्यासे मतलब असमासे, असमास पक्ष में सही सा परमात्मा गुण चिंतन क्रिया, वह यह परमात्मा के गुणों के चिंतन की क्रिया, उसको कहा मानसवत अस्ति। मानसवत माने मनोभाववत, मनोभाववत माने संकल्पवत।
क्योंकि व्यक्ति के बहुत सारे संकल्प हो सकते हैं, लेकिन सबसे ऊपर कौन से संकल्प को रखा है उसने, वो उसका मुख्य है। यथा संकल्पः पौर्वापर्येण एकैकशः संकल्प्य विषयाणाम भवति। जैसे अभी मैंने पूछा ना भी आपका क्या संकल्प है, जीवन का क्या लक्ष्य है, तो आपने एक एक बोला। फिर मैं कहूँ कि थोड़ा और बताओ, इसका विस्तार करो, तो बोल जी इसके साथ साथ साधना करना भी है, सेवा करना भी है, तो वो फिर दूसरे तीसरे चौथे पे संकल्प बढ़ते जाएंगे। लेकिन एक होता है प्रायोरिटी के ऊपर मुख्य संकल्प। तो कह रहे हैं यथा संकल्प पौर्वापर्येण, पौर्वापर्य से एकैकशः संकल्प विषयाणाम भवति। अलग अलग संकल्प होते हैं अलग अलग विषयों में, न सकृत सर्वेषाम, लेकिन एक ही बार में उन वो संकल्प मन में नहीं आते हैं। एक बार में झट से वो आएगा जो सबसे प्रायोरिटी पे है हमारे। तद्वत अत्र तेन उपसंहार व्यतिहार कल्पनाया वैयर्थम प्रसज्जेत। तो कह रहे हैं यहाँ पर भी जो आप उपसंहार व्यतिहार की कल्पना कर रहे हो ये तो व्यर्थ लग रही है हमें, क्योंकि वो तो इधर आकर के गौण हो जाएंगे ना वो गुण। मुख्य गुण तो उस प्रकरण में जो पहले से हैं वही हैं, जो सबसे पहले, क्योंकि प्रथम तो उन्हीं को ही वैल्यू दी जाएगी जो उस प्रकरण में पहले से पढ़े हुए हैं। तो फिर इसका मतलब मुख्य तो वही है, तो ये तो क्या हो जाएंगे, गौण हो जाएंगे। तो गौण होने से इनको यहाँ लाने से कोई फायदा नहीं, व्यर्थ है ये। तो ये पुनः पूर्व पक्ष, चलो ठीक है, फिर आगे कल कल बढ़ाएंगे इसको। ओम शांति शांति शांतिः। श्री गुरुभ्यो नमः।